राजिस्थान सरकार आज प्रभुशिरी रामलिला के दर्शन करने के लिए आयोध्या पहुंची जहां उनका गर्म जोशी से स्वागत किया गया पताती चोले की राम मंदिर के उधगाटन के बाद लंबे समय से भजनलाल सरकार का आयोध्या जाने का कारेक्रम बन रहा था लेकिन आज भजनलाल अपनी कैबिनेट के साथ बीजेपी प्रदेश अध्यक, सीपी जोशी, मुक्य सचीव, सुधान शुपंत के अलावा कई दिकारी, विधायक और मंत्रियों के साथ यहां पहुंचे रामला के दर्शन करने गई भजनलाल कैबिनेट के सतावन बीजेपी विधायक, चार निर्दलिय विधायक, आठ सांसद, प्रदेश भाजपा के सोला पदादिकारी और 21 पुलिस वा प्रशास्टनी के दिकारी शामिल थे राजस्थान का पूरा मंत्री मंडल सुभा साथ बजे जैपूर एरपोर्ट से अयुध्या के लिए रवाना हुआ, इस दोरान सीम भजनलाल समय सभी मंत्री बेहत खुश नजर आए, अयुध्या पहुंचने पे उनका जोरदार स्वागत किया गया, जैश शिरी राम के ना मुझे आज यहां अयुध्या शहर पहुंच के खुशी हो रही है, मैं अभिभूत महसूस कर रहा हूँ, मैं प्रधान मंत्री मोदी का धन्यवाद देता हूँ, कि राम लिला का इतना भव्वे मंदिर बना दिया, हमारे रोम रोम में राम बसे हैं मन आज प्रसन हो गया, इस अयुध्या नगरी में आकर के मन प्रसन हुआ है, कि इससे पहले जब कभी भी दर्षन किये थे, राम लिला के दो टेंट में किये थे, अब दिब्व और भव्व मंदिर में दर्षन करने वाले हैं, इससे तरूप से अपने आपको अभिभूत मा रहें कि इतना बड़ा काम हुआ है और हम राम लला के दर्सन एक बहुत दिब और बप्वे मंदर में कर पाएंगे मैं देश की एसोसी प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी जी को बहुत बहुत धन्वाद और सादू बात देना चाहता हूं कि उन्हों ने इस देश नहीं दुनिय के सबसे बड़े इस सांस्कृतिक महत वाले के इंदर को इतना विसाल राम लला का मंदर बनके तयार हुआ है यहीं नहीं राम हमारे रोम रोम में बस्ते हैं राम हमारे आस्था के किस पर असर पड़ेगा पूरी राम की महमा हैं दुनिया में पूरी महमा है ही राम की है असर क्या पड़ेगा करने वाले वह हैं सब कुछ करेंगे अच्छा करेंगे अगर बात करें राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के बाद से हर कोई प्रभुश्री राम के दर्शन पाने के लिए बेचैन नजर आया और ऐसे में यूपी से भी पूरी कैबिनेट के साथ लोग प्रभुश्री राम के दर्शन करने पहुँचे थे केजरिवाल भी अपने पूरे परिवार के साथ दर्शन कर चुके हैं अब राजस्थान के सियम अपनी कैबिनेट के साथ प्रभु के दर पहुँचे